हेलो दोस्तों, राधे राधे, हर हर महादेव। मैं मीनाक्षी एक बार फिर से अपने नए टॉपिक के साथ आपके सामने उपस्थित हुई हूँ। तो चलिए फटाफट से बता दीजिए आप लोग कैसे हैं। मैं आशा करती हूँ कि काफ़ी अच्छे होंगे और हम और हमेशा खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। तो चलिए इसी के साथ मैं बता दूँ कि आज इस सेशन में मैं किस बारे में बात करने जा रही हूँ। आज इस सेशन में भी हम, जैसा कि पिछले कुछ सेशंस में हमने Babyhood period में babies के बारे में बहुत सारी जानकारियाँ ली, आज इस सेक्शन, सेशन में उसी के आगे हम कंटिन्यू करेंगे। जैसा कि पिछले सेशन में हमने बात की थी कि जो फैमिली रिलेशनशिप में बच्चे के साथ जो फैमिली रिलेशनशिप में कुछ चेंजेस आते हैं तो वो बेटरमेंट के लिए होते हैं या उसका इफेक्ट बुरा पड़ता है बच्चे पे, ये सारी जानकारियाँ हमने पिछले वीडियो में ली थी। तो उसी संदर्भ में इस सेशन में भी मैं बात करूँगी। तो अगर चेंजेस होते हैं, चाहे वो फैमिली रिलेशनशिप में हो या किसी चीज़ में भी हो, तो हर चीज़ के पीछे कुछ कारण होते हैं। तो इस चेंजेस जो फैमिली रिलेशनशिप में babies के साथ होते हैं तो इसके पीछे भी कुछ कारण हैं, कुछ कॉजेज़ हैं। तो चलिए आज इस सेशन में हम जानते हैं कि what are the common causes of changes in family relationships during babyhood. तो कॉमनली अगर देखा जाए तो नौ तरह के कॉजेज़ बताए गए हैं। तो चलिए पहले जान लेते हैं वो कॉजेज़ हैं क्या। Dream child concept, degree of dependency, parental anxiety, child training methods, maternal employment, maternal overwork, arrival of new sibling, relationships with older siblings and preference for certain family members. तो अब इसके साथ चलिए एक एक कॉजेस को हम थोड़ा डिटेल में जान लेते हैं। जैसा कि पहला कॉज है dream-child concept, जो कि एक बहुत बड़ा कॉज हो सकता है फैमिली रिलेशनशिप में चेंजेस होने के। If the baby lives up to the dream child concepts of parents and siblings in terms of appearance and behaviour, family relationships will become increasingly more favourable. If does not, they will deteriorate. तो जैसा कि अगर आ, हर पेरेंट्स का एक dream-child concept होता है कि एक पेरेंट्स विचार बना के रखते हैं, सोच रखते हैं कि हाँ मेरे, मेरा चाइल्ड, मेरा बच्चा, मेरा बेबी ऐसे होगा, तो अगर तो उस हिसाब से आ, या फिर पेरेंट्स हुए या फिर सिबलिंग्स हुए, तो सबका एक dream-child concept होता है आ, कि बच्चा अपीयरेंस में ऐसा होगा, बिहेवियर में ऐसा होगा, तो, तो उस आधार पे उस बच्चे के साथ फैमिली मेम्बर्स का, पेरेंट्स का, सिबलिंग्स का, सबका रिलेशनशिप डेवलप होता है। अगर वो dream-child concept के अंतर्गत वो बच्चा आता है तो जो भी आप कहिए वो फेवरेबल कंडीशन बन जाती है एंड अगर नहीं आता है तो वहीं पे रिलेशनशिप का डिटरिएशन धीरे धीरे शुरू हो जाता है। Now next is the degree of dependency. As complete dependency one of the most appealing features of babies. सबसे अपीलिंग फीचर्स बेबी का होता है डिपेंडेंसी। तभी लोग जो होते हैं बच्चे के तरफ आकर्षित होते हैं कि हाँ मतलब बच्चा भी प्योर डिपेंडेंसी स्टेज में है तो हमें उस पर टेक केयर करनी है, वो अपीलिंग है। डिक्रीजेस, लेकिन वो धीरे धीरे डिक्रीज होता है। Babies become more troublesome and demanding and as the result they are less appealing. जब बच्चा धीरे धीरे ग्रोन अप होने लगता है तो वो ज़्यादा ट्रबलसम कर, करता है और डिस्टर्बिंग हो जाता है, तो धीरे धीरे क्या होता है वो फैमिली मेंबर्स के लिए लेस अपीलिंग साबित होने लगता है और वहीं पे रिलेशनशिप में चेंजेस आना शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट कम पेरेंटल एंग्जाइटी। तो जैसा कि एंग्जाइटी के बारे में हम जानते हैं कि वैसे भी एंग्जाइटी जो होता है कहीं ना कहीं हमें काफ़ी हद तक परेशान करता है। तो पेरेंट्स में become nervous about how well they are performing their parental roles. Parents हमेशा मतलब एक नर्वसनेस में रहते हैं कि क्या हम अच्छे से अपने पेरेंटल रोल को निभा पा रहे हैं, और they may worry if the new baby behaves differently from their older child और चिल्ड्रन। और वो हमेशा इस टेंशन में बने रहते हैं कि क्या मतलब जो मेरा ओल्डर चाइल्ड था या जो भी चिल्ड्रन हैं उससे बड़े, हाँ तो वो क्या उससे कुछ अलग बिहेव कर रहा है कि वो भी एक नॉर्मल चाइल्ड की तरह बिहेव कर रहा है, क्योंकि उनके अंदर एक पहले से प्री कॉन्सेप्ट बना रहता है अपने पहले बच्चे को लेके, या जो भी उस उस बच्चे उस बेबी से पहले जो भी बच्चे हैं उनके पास, उनको लेके एक प्री कॉन्सेप्ट उनका डेवलप रहता है। तो अगर उनको लगता है कि कहीं ना कहीं मतलब कुछ अगर डिफरेंस है तो दे वरीज कि मतलब क्या ये सही है या गलत है, इस बात को लेके वो हमेशा परेशान रहते हैं, टेंस रहते हैं, नर्वस रहते हैं कि कहीं इसमें मेरी तो कोई फॉल्ट नहीं है। Their feelings of anxiety are communicated to the baby who often reacts by becoming resentful and neg- negativistic or by crying excessively. तो वो क्या होता है, उस फीलिंग को हमेशा बेबी को कन्वे करना चाहते हैं, क्योंकि ऑफन उनका देखता है कि बेबी जो है वो रिसेंटफुल हो रहा है और उसके अंदर नेगेटिविस्टिक फीलिंग डेवलप हो रही है और वो बहुत एक्सेसिवली बिना मतलब उनके हिसाब से लगता है कि विदाउट एनी रीज़न वो एक्सेसिवली क्राई कर रहा है, तो देयर इज समथिंग रॉन्ग और not that become the most that the cause कि वो पेरेंट्स जो हैं बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी फील करते हैं। Such behaviour makes the baby less appealing. और अगर ऐसा ही चालू रहा तो ये बिहेवियर जो बेबी का है रिसेंटमेंट का और नेगेटिविस्टिक फीलिंग वाला और एक्सेसिव क्राइंग का, तो इस तरह से फैमिली में क्या होता है कि चेंजेस जो हैं वो डेवलप होने लगते हैं रिलेशनशिप में और बच्चा जो है पेरेंट्स के लिए या फैमिली मेम्बर्स के लिए लेस अपीलिंग होने लग जाता है। Next come child training methods. Whether methods of training are permissive और authoritarian Will influence parent child relationships. तो कई प्रकार के ट्रेनिंग मोड्स होते हैं जो कि पेरेंट्स जो हैं अपने बच्चे को ट्रेन करने के लिए इस्तेमाल में लाते हैं। कुछ परमिसिव मेथड्स होते हैं और कुछ बहुत ऑथोरिटेरियन होते हैं। तो ये दोनों ही तरीके के जो भी मेथड्स ऑफ ट्रेनिंग होते हैं बच्चे के लिए, वो जो है पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करते हैं। कारपोरल पनिशमेंट की अगर हम बात करें, which almost always accompanies by the authoritarian training, तो कारपोरल पनिशमेंट जो होता है वो ऑथोरिटेरियन ट्रेनिंग के अंतर्गत लाया जाता है and is a very damaging to the parent child relationship. But अगर इसको हम कंटिन्यूअस इस्तेमाल में लाते हैं और बच्चे को कारपोरल पनिशमेंट देते हैं फॉर द रॉन्ग डीड और something, if baby do something wrong, तो ये कहीं ना कहीं पेरेंट चाइल्ड के रिलेशनशिप को काफ़ी हद तक गलत वे में इफेक्ट करता है और ये बहुत निगेटिव चेंजेस दोनों के रिलेशनशिप में लेके आता है। Now comes maternal employment. When the mother works outside the home, the care of the baby is often taken over by a person for whom the baby establishes a strong emotional attachment. तो आ, अगर हम देखें कि जैसा कि एक नॉर्मली भी देखा गया है कि अगर आ, मदर जो है वो बाहर जॉब करती है या out of the home work करती है तो कहीं ना कहीं वो फैमिली में उतना टेक केयर नहीं कर पाती है। और अगर अगर वो न्यूली मदर बनी है और <clears throat> बच्चे के साथ जब relationship during early stages of life, जो कि बहुत क्रूशियल होता है बच्चे के लिए, वहाँ पे मदर चाइल्ड का relationship is very important to establish. अगर वो because of her outer work अगर वो नहीं उतना ध्यान दे पाती है तो बच्चा को, बच्चे को किसी न किसी और एंटिटी के पास छोड़ती है जो जैसे जो कि उसका टेक केयर कर पाए। तो जो जब बच्चा उस अपने during the early stages of life किसी और के साथ बिताता है तो उसका जो इमोशनल अटैचमेंट होता है वो उस आ, उस एंटिटी के प्रति डेवलप हो जाता है, ना कि अपने मदर के प्रति। This the mother is likely to resent, जिसका कि मदर को बहुत रिसेंटमेंट होता है। If no emotional attachment is established, the baby is likely to feel neglected and rejected. जो कि मदर के साथ एक इमोशनल अटैचमेंट होना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। अगर वो चीज़ नहीं डेवलप हो पाती है बिकॉज मदर उतना टाइम स्पेंड नहीं कर पाती है अपने बच्चे के साथ बिकॉज ऑफ हर वर्क, तो कहीं ना कहीं वो इमोशनल अटैचमेंट जो है वो डेवलप नहीं हो पाता और उसके, उसके कारण क्या होता है, baby is likely to feel neglected and rejected. तो बेबी के अंदर निग्लेक्शन और रिजेक्शन का की फीलिंग्स डेवलप हो जाती है and this feelings that lead to resentments and strained parent child relationship. और ये फिर जो होता है converted into the resentments in the child and फिर उस, उसी के साथ साथ पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप जो है डिटीरिएट करने लगती है और बहुत ही कसा कसी वाला रिलेशनशिप डेवलप हो जाता है।
तो अब नेक्स्ट बात करते हैं maternal overwork की। When mothers are overworked either because of large families or because of carrying an outside job, they tend to be tense, nervous and irritable when their babies do not behave as they expect them to. जैसा कि एक अमूमन देखा गया है कि जब भी कोई व्यक्ति, कोई भी व्यक्ति हो, अगर उसके ऊपर स्ट्रेन ज़्यादा पड़ जाए, ओवरवर्कड हो जाए, तो कहीं ना कहीं वो इरिटेट हो जाता है, फ्रस्ट्रेट हो जाता है। तो अगर जो मदर है, अगर उस दौरान बहुत ज़्यादा ओवरवर्कड होती है, उसके पीछे कारण कुछ भी हो, या तो घर में मतलब जॉइंट फैमिली है, लार्ज फैमिली है, तो वो घर के कामों को लेके, सब सारे फैमिली मेम्बर्स के नीड्स को लेके, सबको लेके अगर वो हमेशा आ, किसी न किसी चीज़ में इंडल्ज रहेगी और ओवरवर्कड हो जाएगी, या फिर वो out of the house work करने जाती है, उस वजह से वो ओवरवर्कड और स्ट्रेन्ड हो जाती है, तो कहीं ना कहीं ये भी बहुत बड़ा कारण बन जाता है पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप के, खास करके मदर चाइल्ड रिलेशनशिप को, को स्ट्रेन्ड होने में और अच्छे से ना डेवलप होने में, क्योंकि फिर वो हमेशा टेंस, नर्वस और इरिटेबल रहती है, और जिसके कारण अब वो एक एक्सपेक्टेशन बना के रखती है कि मेरा बच्चा जो है वो पर्टिकुलरली इस तरह से बिहेव करे, और अगर वो बिहेव नहीं करता है तो उसको बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है and she is not that, क्या कह सकते हैं कि मतलब वो उस चीज़ को ले नहीं पाती है। This is specially true when babies drool over routine activities connected with eating, dressing और टॉयलेटिंग। और स्पेशली अगर हम ये एक्टिविटीज़ को देखें कि जो ईटिंग है, ड्रेसिंग है, टॉयलेटिंग है, ये सब चीज़ों को लेके अगर बच्चा जैसा कि माँ एक्सपेक्ट कर रही है नहीं कर पाता है, तो that becomes the very irritable condition for the mother. तो इस वजह से क्या होता है, पेरेंट चाइल्ड के रिलेशनशिप में नेगेटिव चेंजेस आने लगते हैं और जो बच्चे के प्रति जो और मदर के प्रति जो मतलब एक रिलेशनशिप है वो कहीं ना कहीं डिटेरिएट करने लगता है। Now next comes arrival of new sibling. The arrival of new sibling may cause the baby to feel displaced and neglected. जैसा कि अगर अभी एग्जिस्टिंग हम हैं, अगर हमारे आगे कोई और आ जाता है तो जाहिर सी बात है मेनली फोकस चले जाता है, जो आगे नेक्स्ट सिबलिंग आया है उसके तरफ सबका फोकस चला जाता है। तो इस, इस पॉइंट ऑफ व्यू को babies जो हैं कभी-कभी नहीं ले पाते हैं और they feel, they feel, they feel displaced and neglected, rejected, Uh, leading to fizziness, crying and a tendency to revert to infantile behavior. तो इस कारण से क्या होता है, वो फिर से अपने रिवर्ट हो जाते हैं इन्फेंटाइल बिहेवियर्स, क्राइंग करना और इवन, um, फजीनेस करना, तो इस तरह से कुछ टेंडेंसी उनके अंदर फिर से डेवलप हो जाती है बिकॉज ऑफ दैट निग्लेक्शन। जैसा कि हम मान सकते हैं कि ये इंटेंशनली नहीं होता है, बट ऑब्वियस है कि अ, अगर फिर कोई आगे बच्चा अगर जन्म लेता है तो मदर को या फैमिली मेम्बर्स को उसके ऊपर फोकस करना पड़ जाता है, लेकिन वो चीज़ बच्चे नहीं समझ पाते क्योंकि अभी उनका भी उतना ज़्यादा डेवलपमेंट नहीं हुआ है, they are in the babyhood period only, तो उस वजह से वो इतना ज़्यादा नहीं समझ पाते हैं, they feel very displaced and neglected. तो इस कारण से जो उनका इन्फेंटाइल बिहेवियर था, हमेशा एक्सेसिव क्राई करना, फजीनेस करना, जिद करना, दे ऑल स्टार्टेड अगेन। तो उस वजह से all of which is upsetting to the family, तो जिस वजह से पूरी फैमिली जो है बहुत अपसेट हो जाती है and they are not able to handle all those changes. तो कभी-कभी ये जो होता है फैमिली रिलेशनशिप के में डिटरिएशन कर देता है, चाइल्ड के साथ जो फैमिली का रिलेशनशिप है उसमें काफ़ी नेगेटिव वे में चेंजेस आ सकते हैं, जिससे कि बच्चे का जो रिलेशनशिप है अपने पेरेंट्स या अपने अदर फैमिली मेम्बर्स के साथ वो कहीं ना कहीं इस इस तरह के चेंज के साथ डिटरिएट कर सकता है। Relationship with older siblings. Older siblings may begin to think of a new babies as a pest when they must be quiet while they nap, share their mother's time and attention with them and help with their care. तो जो ओल्डर सिबलिंग्स होते हैं वो बच्चे के बारे में ऐसा सोचने लगते हैं जैसे they are consider as a as the new baby as a pest, and जब वो जब वो बच्चे जो हैं क्वाइट रहते हैं या नैप लेते रहते हैं तो उस समय क्या होता है कि जो ओल्डर सिबलिंग होता है वो अपनी मदर के साथ जो होता है वो uh, अपना टाइम स्पेंड करता है और अटेंशन लेता है, और इवन uh, जो uh, बच्चा है, सिबलिंग है, वो उसको टेक केयर करने में उनकी हेल्प करता है। तो इस तरह से भी कुछ हम देख सकते हैं, कभी-कभी पॉजिटिव चेंजेस भी आते हैं और जो चाइल्ड का रिलेशनशिप है विद द मदर वो अच्छा भी बन सकता है और डेवलप कर सकता है पॉजिटिव वे में। Preference for certain family members. Even before their first birthday many baby show definite preferences for certain family members. जब तक कि बच्चा एक साल का नहीं हो जाता है, फर्स्ट बर्थडे उसका नहीं हो जाता है, तब तक हम ये देखते हैं कि कुछ सर्टेन फैमिली मेम्बर्स के प्रति उसका प्रेफरेंस दिखाई पड़ता है। यूजुअली द मदर और an elder older sister who has helped with with their care. Specially क्या है, अपनी माँ के प्रति या अपनी ओल्डर सिस्टर वगैरह के प्रति जो कि उसकी केयर जब वो छोटा था, मतलब और भी छोटा था तो केयर की थी या करती आ रही है। Other family members often resent this and let the babies know how they feel.
तो इस वजह से क्या होता है कि जो अदर फैमिली मेम्बर्स हैं उनके अंदर कहीं ना कहीं रिसेंटमेंट डेवलप हो जाती है एंड वो सोचने लग जाते हैं कि आ, मतलब उनके अंदर ये होने लगता है कि वो मतलब फील करने लगते हैं कि उनको आ, मतलब नहीं अच्छा लग रहा है कि the child give the preference to the specific person. This tends to intensify the baby's preferences and this in turn intensifies family relationship. तो इस वजह से क्या होता है, babies का प्रेफरेंसेस जो होता है और इंटेंसिफाई करता है और इस वजह से अदर फैमिली मेंबर्स के साथ उसका रिलेशनशिप भी जो है वो इंटेंसिफाइज करता है। तो इस तरह से हम जाने इस सेशन में कि कैसे कैसे कॉजेज होते हैं जो पेरेंट चाइल्ड रिलेशनशिप या अदर फैमिली मेंबर्स के साथ आ, किस प्रकार के चेंजेस को लेके आता है और उससे क्या पॉजिटिव और नेगेटिव इफेक्ट पड़ता है एक बेबी के लाइफ पर और उसके एडजस्टमेंट पर। तो मैं आशा करती हूँ कि ये सारी जानकारियाँ आपको बेहद रुचि लगी होगी, रुचिकर लगी होगी, पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर दे दीजिए। और अब आगे मैं फिर अगले वीडियो में आऊँगी अपने न्यू टॉपिक के साथ। तब तक हमारा आपका संपर्क बना रहे, मैं यही आशा करती हूँ। और thanks for watching my video. अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बाय बाय, टेक केयर।